Example number 1.3, how much positive and negative charge is there in a cup of water. अब इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि कोई मेरे पास कप है और उसमें मेरे पास water फिल किया हुआ है, तो मुझे यहाँ बताना है कि उस water में कितना positive charge होगा और कितना negative charge होगा। सो स्टार्ट करते हैं। सो लेट हम अज्यूम कर लेते हैं कि the quantity of water in this cup is, so let mass of water, हम सपोज कर लेते हैं कि कप में कितना पानी आ सकता है। तो जनरलाइज वे से एक कप में अराउंड 250 ग्राम water आता है। एंड water का फार्मूला हमें मालूम है H two O. So this is molecule of water. तो इसका मॉलिक्यूलर वेट कितना हो गया, हाइड्रोजन का मास 1 हम कह सकते हैं, सो 2 हाइड्रोजन के एटम्स हैं, सो 2 इंटू वन प्लस एक ऑक्सीजन का, सो ऑक्सीजन का मास हमें मालूम है ए एम यू 16, सो ये मेरे पास आ गया 18। So molecular mass of water हमें मालूम है 18। एंड हमें मालूम है वन थिंग मोर कि हमारे पास जो 1 मोल है ये किसके इक्वल होता है, मॉलिक्यूलर मास के। ठीक है, 1 मोल में जितने भी मॉलिक्यूल्स होंगे या एटम्स होंगे वो मॉलिक्यूलर मास के इक्वल होगा। सो मॉलिक्यूलर मास हमने यहाँ पे निकाला था 18। सो हम क्या कह सकते हैं कि 1 मोल ऑफ water में 18 ग्राम होंगे और हमें मालूम है 1 मोल में कितने मॉलिक्यूल्स होते हैं। सो 1 मोल में मेरे पास 6.02 into ten raise to power twenty three molecules होते हैं। क्लियर? सो हम यहाँ पे लिख सकते हैं 1 मोल ऑफ water में कितने मॉलिक्यूल्स हो गए, 0.02 into ten raise to power twenty three molecules is equal to 18 gram. अब 1 ग्राम में कितने मॉलिक्यूल्स होंगे? अब अगर इस इक्वेशन को मैं बोथ साइड डिवाइडेड बाय 18 कर दूं तो मेरे पास क्या आ जाएगा, 6.02 into ten raise to power twenty three molecules divided by 18। So यहाँ से अगर 18 डिवाइडेड बाई 18 तो 1, सो 1 ग्राम। और आप जा-, ऐसे भी कह सकते हैं कि 18 को मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूं इसमें। सो मेरे पास 1 ग्राम में इतने मॉलिक्यूल्स आएंगे। सो मेरे पास मास ऑफ water कितना था कप में, 250 ग्राम। सो 250 ग्राम में मेरे पास कितने मॉलिक्यूल्स आएंगे वो कैसे पता चलेगा, अगर इस क्वेश्चन को मैं मल्टीप्लाई बोथ साइड्स विद 250 कर दूं तो। सो 250 into 6.02 into ten raise to power twenty three whole by 18 molecules इस तरह one into two fifty, so two fifty gram. So मैं कह सकता हूँ कि मेरे 250 ग्राम में इतने मॉलिक्यूल्स आ जाएंगे। सो, अब यहाँ पे एक चीज़ और देखते हैं, हमें पूछा क्या गया है, positive और negative charge in their cup of water. ठीक है जी। सो, इस कप में कितने positive और negative charge होंगे। सो, पहले हम लिख लेते हैं water का फार्मूला एच टू ओ। सो अब देखिए मेरे पास हाइड्रोजन में, हम हाइड्रोजन की बात करें, मेरे पास एक इलेक्ट्रॉन होता है और एक ही प्रोटॉन होता है। सो, अब मेरे पास कितने हाइड्रोजन हो गए, दो हाइड्रोजन। सो, दो हाइड्रोजन में मेरे पास कितने इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे, दो इलेक्ट्रॉन और दो प्रोटॉन। अब इसी तरह सिर्फ मेरे पास ऑक्सीजन एक ही है। सो, ऑक्सीजन की बात हो जाए, यहाँ पे ऑक्सीजन में मुझे मालूम है कि आठ इलेक्ट्रॉन होंगे और आठ ही प्रोटॉन होंगे। सो, मैं यहाँ पे सीधा ही सीधा कह सकता हूँ कि ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल तो वन ही है, तो ऑक्सीजन में मेरे पास आठ इलेक्ट्रॉन और आठ प्रोटॉन। सो, अगर इनको मैं सम करूँ तो मेरे पास क्या बनता है, H two O. So H two O में मेरे पास कितने इलेक्ट्रॉन्स और कितने प्रोटॉन्स होंगे, two plus eight ten, ten electrons and ten he protons होंगे। सो, अब हम यहाँ से कह सकते हैं कि मेरे पास दस इलेक्ट्रॉन है मॉलिक्यूल ऑफ water में एंड दस प्रोटॉन है। तो हम यहाँ से क्या कह सकते हैं, hence total positive and total negative charges has same magnitude. अगर हम मैग्नीट्यूड की बात करें तो positive चार्ज में भी और negative चार्ज में भी जो चार्ज की वैल्यू है वो इक्वल होती है। किसके इक्वल, 1.6 point six into ten raise to power minus nineteen coulomb के इक्वल होता है। सो फर्दर इसको हम सॉल्व करना शुरू करते हैं। सो, अब यहाँ से मैं कह सकता हूँ कि अगर मैं कैलकुलेशन करूँ इसी इक्वेशन को रीराइट करके 250 ग्राम में मेरे पास, अगर इसे मैं कैलकुलेशन करके सॉल्व करूँ तो मेरे पास कितना आता है, eight three point six one into ten raise to power twenty three molecules. अब हमें मालूम है कि जैसे कि एक मॉलिक्यूल ऑफ water में, जैसे हमने कहा था कि एक मॉलिक्यूल ऑफ water मेरे पास दस इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं और दस प्रोटॉन आ रहे हैं, और ये भी कहा था कि इनका मैग्नीट्यूड सेम है, अगर मैं एक का भी निकालूंगा दूसरे का भी उतना ही आएगा। इस चीज़ का मतलब ये बनता है। सो, यहाँ पे मैं एक का निकाल लेता हूँ, लाइक यहाँ पे हम इसको चूज़ कर लेते हैं टेन इलेक्ट्रॉन्स को। सो, मुझे मालूम है एक मॉलिक्यूल में मेरे पास टेन इलेक्ट्रॉन्स हैं। So I can write like one molecules of water H two has ten electrons, ten electrons. और यहाँ पे ऐसे ये भी कह सकते हैं कि equal to ten electrons. So one molecule has ten electrons. So अब मॉलिक्यूल की जगह मैं इसकी वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देता हूँ टेन इलेक्ट्रॉन्स, तो मेरे पास कितना आ जाएगा two fifty gram is equal to eight three point six one into ten raise to power twenty three. अब मॉलिक्यूल्स की जगह टेन इलेक्ट्रॉन्स। सो हमें मालूम है कि इलेक्ट्रॉन में कितना चार्ज होता है, is equal to one point six into ten raise to power nineteen coulomb. Electron में इतना चार्ज होता है। सो अब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की वैल्यू फिल कर लेते हैं। So two fifty gram is equal to eight three point six one into ten raise to power twenty three into ten into electron charge one point six into ten raise to power minus nineteen coulomb. अब हम इसकी सिंप्लीफिकेशन देख लेते हैं कैलकुलेशंस में। सो टू फिफ्टी ग्राम में कितना चार्ज होगा इलेक्ट्रॉन्स का। सो यहाँ पे मेरे पास क्या ten raise to power twenty three, ten raise to power one and ten raise to power minus nineteen. अब हमारा बेस सेम है तो पावर्स ऐड हो जाएंगी। So twenty three plus one twenty four, twenty four minus nineteen five, तो मेरे पास कितना आ गया ten raise to power five coulomb unit तो ये रहेगी। अब मुझे मल्टीप्लाई करना है one point six into eighty three point six one को। सो मेरे पास आ जाएगा one three three point seven seven. So हम इसे राउंड ऑफ करके लिख लेते हैं इन सिग्निफिकेंट फिगर्स। अब इस इक्वेशन को अगर मैं हंड्रेड से डिवाइड कर दूं और हंड्रेड से मल्टीप्लाई, तो मेरे पास क्या आ जाएगा वन पॉइंट थ्री राउंड ऑफ किया तो four into ten raise to power seven coulomb. So हम कह सकते हैं कि मेरे ढाई सौ ग्राम water में इतना चार्ज होगा on electrons, on electrons and same amount of charge and same amount of charge also on protons. ठीक है जी, तो आप कह सकते हैं कि इसी वैल्यू में मेरे पास negative charge होएगा और इतनी ही वैल्यू में मेरे पास positive charge होगा in a cup of a water. Thank you for watching the video.